जैसा कि दोस्तों मैं आप सभी को नीट से जुड़े हुए जितने भी प्रीवियस ईयर के MCQ हैं उन्हें चैप्टर वाइज सॉल्व करा रहा हूं। और आज के इस वीडियो में हम Biomolecule यानी कि जैव अणु से जुड़े हुए MCQ को सॉल्व करेंगे। और हमारे आज के इस वीडियो का टॉपिक है कार्बोहाइड्रेट, यानी कि कार्बोहाइड्रेट से जुड़ा हुआ जितना भी MCQ है जो कि प्रीवियस ईयर नीट एग्जाम में पूछा गया है उसे सॉल्व करेंगे। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। और हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, शर्करा के ताजे बने विलयन का प्रकाशीय घूर्णन कुछ समय उपरांत परिवर्तित होना कहलाता है। The changes in optical rotation with time of freshly prepared solution of sugar is known as. आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है घूर्णन गति, दूसरा है इन्वर्जन, तीसरा है विशिष्ट घूर्णन और चौथा है म्यूटा रोटेशन। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ग्लूकोज के दो रूप होते हैं, एक होता है अल्फा तथा दूसरा होता है बीटा। तो जब हम इनमें से किसी एक रूप को जब जल में घोलते हैं तथा स्थिर रखते हैं तो अल्फा तथा बीटा दोनों का साम्य मिश्रण परिवर्तित हो जाता है और इस कंडीशन को हम बोलते हैं म्यूटा रोटेशन। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर टू है, गन कॉटन है। गन कॉटन is, आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए है नाइट्रोसुक्रोज, ऑप्शन बी है नाइट्रोसेलुलोज, ऑप्शन सी है नाइट्रोग्लूकोज और ऑप्शन डी है नाइट्रोपिक्रिन। तो यहाँ पर आपको बता दूं कि गन कॉटन नाइट्रोसेलुलोज या सेलुलोज ट्राईनाइट्राइड होता है, जिसका उपयोग विस्फोटक में तथा ठोस रॉकेट के नोदक को बांधने में किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी नाइट्रोसेलुलोज या फिर हम कह सकते हैं सेलुलोज ट्राई नाइट्रेट। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा मोनोसेक्राइड एक पेंटोज है? तो यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा ऐसा मोनोसेक्राइड है जो कि एक पेंटोज शुगर है। तो गैलेक्टोज, ग्लूकोज, फ्रक्टोज हम सभी जानते हैं ये सभी हेक्सोज शुगर है, लेकिन एरिबिनोज यह एक एल्डोपेंटोज है। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है। मैं एरिबिनोज का फार्मूला भी लिख दे रहा हूँ, C H O C H O H, ये थ्री टाइम रहेगा और नीचे रहेगा C H two O H. तो ये एरिबिनोज का स्ट्रक्चर है जो कि एक पेंटा एल्डोज शुगर है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्न में एमाइड समूह उपस्थित है। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि एमाइड समूह को हम पेप्टाइड बॉन्ड भी कहते हैं और पेप्टाइड बॉन्ड पाया जाता है प्रोटीन में। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है प्रोटीन। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्न में से कौन सा एक कार्बोहाइड्रेट्स है? Which of the following is a carbohydrate. आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है ल्यूसीन, दूसरा है एल्ब्यूमिन, तीसरा है इन्यूलिन और चौथा है माल्टेज। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है इन्यूलिन, जो कि डहेलिया की जड़ों में पाया जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, कार्बोहाइड्रेट के लिए सामान्य सूत्र है। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि कार्बोहाइड्रेट्स को हम हाइड्रेट्स ऑफ कार्बन कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन सी है।
आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन है, बेनेडिक्ट विलयन देता है। तो आप सभी ने पढ़ा होगा कि जो बेनेडिक्ट सोल्यूशन है या फिर टॉलेन रीजेंट है, इसका यूज़ करते हैं हम रिड्यूसिंग शुगर के लिए, यानी कि जितने भी रिड्यूसिंग शुगर होते हैं टॉलेन अभिकर्मक में और बेनेडिक्ट सोल्यूशन में रिड्यूस हो जाते हैं। तो बेनेडिक्ट विलयन जो है वो देता है सिल्वर आयन। तो यहाँ पर आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन ए है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एट है, टॉलेन अभिकर्मक से क्रिया करके ग्लूकोज द्वारा रजत दर्पण बनना निम्न की उपस्थिति को दर्शाता है। Glucose gives silver mirror with Tollens reagent, it show the presence of. आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है अम्लीय समूह, दूसरा है अल्कोहलिक समूह, तीसरा है कीटोनिक समूह और चौथा है एल्डिहाइडिक समूह। और ये क्वेश्चन बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, आप देख सकते हैं कितनी बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं बता दूँ क्वेश्चन का आंसर बहुत ही सिंपल सा है। यहाँ पर बात कर रहे हैं टॉलेन अभिकर्मक की, तो टॉलेन अभिकर्मक ग्लूकोज से क्रिया करता है और रजत दर्पण बनाता है। और हम सभी जानते हैं कि ग्लूकोज में जो फंक्शनल ग्रुप होता है वो एल्डिहाइड समूह होता है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि एल्डिहाइड समूह के प्रेजेंस को टॉलेन अभिकर्मक प्रदर्शित करता है। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है, एल्डिहाइडिक समूह। तो एल्डिहाइडिक समूह से टॉलेन अभिकर्मक यदि क्रिया करता है तो रजत दर्पण बनाता है। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन है, एक यौगिक जो निनहाइड्रीन से ऋणात्मक तथा बेनेडिक्ट विलयन से धनात्मक परीक्षण देता है होगा, यानी कि a certain compound give negative test with ninhydrin and positive test with Benedict solution, the compound is. आपके ऑप्शन है, फर्स्ट ऑप्शन है प्रोटीन, सेकंड ऑप्शन है मोनोसेक्राइड, थर्ड ऑप्शन है लिपिड और फोर्थ ऑप्शन है एमिनो अम्ल। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो निनहाइड्रीन है यह प्रोटीन के साथ पॉजिटिव रिजल्ट देता है, जबकि बेनेडिक्ट सॉल्यूशन जबकि बेनेडिक्ट सॉल्यूशन कार्बोहाइड्रेट के साथ पॉजिटिव रिजल्ट देता है। तो यदि हम बात करें निनहाइड्रीन की, तो यह two two dihydroxy indane one three diene का मिश्रण होता है और जब यह प्रोटीन के साथ अभिक्रिया करता है तो प्रोटीन के विलयन का रंग नीला या बैंगनी कर देता है। तो यदि विलयन में प्रोटीन होगा तो वह निनहाइड्रीन से अभिक्रिया करेगा और विलयन का कलर कर देगा नीला बैंगनी। अब वही हम बात करें कार्बोहाइड्रेट्स की, अगर कार्बोहाइड्रेट बेनेडिक्ट विलयन के साथ क्रिया करेगा, बेनेडिक्ट सॉल्यूशन क्या होता है, तो जो बेनेडिक्ट सॉल्यूशन है कॉपर सल्फेट और साइट्रेट आयन का मिश्रण होता है और यह ग्लूकोज से अगर क्रिया करता है तो ग्लूकोज के विलयन का रंग भूरा लाल कर देता है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि अगर निनहाइड्रीन उस विलयन से अभिक्रिया करता है तो कोई पॉजिटिव रिजल्ट नहीं देता, यानी कि निगेटिव रिजल्ट देता है, जबकि बेनेडिक्ट सॉल्यूशन यदि विलयन के साथ क्रिया करता है तो पॉजिटिव रिजल्ट देता है। तो यहाँ पर जो बेनेडिक्ट सोल्यूशन है वो पॉजिटिव रिजल्ट दे रहा है और पॉजिटिव रिजल्ट वो किसके साथ देता है, कार्बोहाइड्रेट के साथ। तो आपका जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी है मोनोसैक्राइड। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन है, एक कार्बनिक यौगिक बेनेडिक्ट परीक्षण के साथ मॉलिस परीक्षण भी देता है, किंतु यह स्क्लेवेनॉफ परीक्षण नहीं देता, यह यौगिक है। An organic compound answer Molisch test as well as Benedict test, but it does not answer Sklivanoff test, most probably it is. आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है सुक्रोज, दूसरा ऑप्शन है प्रोटीन, तीसरा ऑप्शन है फ्रक्टोज और चौथा ऑप्शन है माल्टोज। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो राइट ऑप्शन है ऑप्शन डी है माल्टोज, और माल्टोज एक माल्ट शुगर है जो कि जर्मिनेटेड सीड में पाया जाता है, यानी कि अंकुरित बीज में पाया जाता है। तो यदि हम बात करें माल्टोज की तो यह बेनेडिक्ट में तथा मॉलिस दोनों में पॉजिटिव रिजल्ट देगा, लेकिन स्क्वेलेनॉफ परीक्षण नहीं देगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले पार्ट में हम जैव अणु से जुड़े हुए जो अदर टॉपिक हैं जैसे कि प्रोटीन, अमीनो अम्ल, लिपिड, इन सभी से जुड़े हुए MCQ को सॉल्व करेंगे जो कि प्रीवियस ईयर NEET एग्जाम में पूछे गए हैं। यदि आप चाहते हैं कि मैं किसी और पर्टिकुलर टॉपिक पर वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपको आज का वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।